Hello students, आज की क्लास में हम Pressure Die Casting डिस्कस करने जा रहे हैं। Pressure Die Casting में बेसिकली हम लोग प्रेशर की सहायता से कोई भी मटेरियल को कास्ट करते हैं। अगर हिस्ट्री की बात करें Pressure Die Casting के, तो ऐसा हम लोग लिटरेचर से प्राप्त करते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी के मिड में Pressure Die Casting पहली बार किया गया था। अगर हम लोग और रिकॉर्ड्स की बात करें तो पहला manual operated pressure die casting machine 1849 में पेटेंट हुआ था। और उस टाइम की अगर हम बात करते हैं तो टिन बेस्ड और lead based die casting alloys होते थे। उसके बाद जैसे जैसे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ, यानी 1914 से लेकर के 1918 तक, तो जस्ट उसके पहले हम लोग अगर देखें तो जिंक एलॉयज का डेवलपमेंट हो गया था, तो जिंक एलॉयज की casting स्टार्ट हो गई थी। उसके बाद उसके कुछ समय बाद अगर हम बात करें तो मैग्नीशियम और कॉपर की casting स्टार्ट हो गई थी, उसके एलॉयज को हम लोग यूज करते थे। Pressure Die Casting को हम लोग बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक cold chamber pressure die casting होता है और एक hot chamber pressure die casting होता है। Cold chamber pressure die casting में हम लोग मेटल को मेल्ट करते हैं, लेकिन जो मेटल को हम लोग मेल्ट करते हैं फर्नेस हमारे process का इंटीग्रल पार्ट नहीं होता है, लेकिन hot chamber pressure die casting में फर्नेस हमारा इंटीग्रल पार्ट होता है हमारे casting का। That's all for today's class. Thank you.